नमस्ते बच्चों, कक्षा चार गणित विषय में अपने अध्याय छः आकृतियाँ, इसमें प्रश्नावली छः का पहला प्रश्न अपने हल कर लिया था। आगे अपने दूसरा और तीसरा प्रश्न हल करेंगे, जिसमें वृत्त से जुड़े हुए कुछ प्रश्न हैं। तो वृत्त के बारे में अपने पहले भी पढ़ चुके हैं कि किसी भी गोल बंद आकृति को वृत्त कहते हैं। अब ये आपको आकृति दिखाई दे रही है जो क्या कहते हैं इसे, वृत्त है ये। अब देखिए, जैसे अपने कोई भी गोल चीज़, जैसे चूड़ी या जैसे गिलास या कटोरी की सहायता से भी अपने इस तरह का गोल चित्र बना सकते हैं, यानी वृत्त बना सकते हैं। और देखिए अपने जो ज्योमेट्री बॉक्स में प्रकार आपने देखा होगा, प्रकार की सहायता से जब अपनी वृत्त बनाते हैं तो प्रकार का एक सिरा तो इस तरह से नुकीला होता है और एक सिरे में अपने पेंसिल डालते हैं। तो ये नुकीला सिरा और ये पेंसिल की नोक दोनों एक सीध में होनी चाहिए। फिर अपने जब प्रकार कागज़ पर प्रकार की सहायता से जब अपने वृत्त बनाते हैं तो जो नुकीला सिरा होता है इसको कॉपी पर रखकर फिर पेंसिल को चारों ओर इस तरह से घुमाते हुए वृत्त बनाते हैं। तो जहाँ पर अपने प्रकार की नोक रखी हुई है वो बिंदु क्या कहलाता है, वृत्त का केंद्र कहलाता है। और ये देखिए वृत्त के बिल्कुल क्या होता है, बीच में होता है, यानी बिल्कुल सेंटर में होता है। सेंटर को ही अपने क्या कहते हैं, केंद्र कहते हैं। तो वृत्त का केंद्र क्या होता है कि जब अपने प्रकार की नोक को कागज़ पर रखकर वृत्त बनाते हैं तो जिस बिंदु पर प्रकार का नुकीला सिरा रखा जाता है वो बिंदु वृत्त का केंद्र कहलाता है। ये क्या है, वृत्त का केंद्र कहलाता है। अब देखिए इसके बाद में वृत्त के चारों ओर ये जो गोल घेरा है इसे क्या कहते हैं, इसे वृत्त की परिधि कहते हैं। क्या कहते हैं इसे, परिधि। यानी वृत्त के चारों ओर जो गोल घेरा है ये इसकी क्या कहलाती है, परिधि। इसको जैसे अपने कोई भी मान लीजिए, जैसे मैंने ये चतुर्भुज बनाया, अब देखिए मान लीजिए इसकी ये है चार सेमी, ये भी चार सेमी, ये जैसे तीन सेमी, ये तीन सेमी, तो इसके चारों ये जो भुजाएँ हैं इसका माप क्या कहलाता है, इसको अपने कहते हैं परिमाप। क्या कहते हैं, परिमाप। कि किसी भी आकृति के परि यानी चारों ओर और माप यानी माप उसकी लंबाई चौड़ाई जैसे, तो किसी भी आकृति के लंबाई चौड़ाई या चारों ओर के माप को क्या कहते हैं, परिमाप कहते हैं।
तो जो परिधि है ये वृत्त का क्या होता है? परिमाप ही होता है। अपने जैसे त्रिभुज, चतुर ये वर्ग और आयत में उसको क्या कहते हैं? परिमाप। और वृत्त में उसको क्या नाम दे देते हैं? परिधि। यानी जैसे इसकी बाउंड्री, इसको क्या कहते हैं? परिधि कहते हैं। अब देखिए इसी तरह से जैसे मैंने ये वृत्त बनाया, अब इसके बीच में जहाँ पर जैसे प्रकार की नुकीला सिरा रखकर अपने इसको बनाते हैं तो ये क्या कहलाता है? केंद्र कहलाता है। जैसे मान लीजिए मैं इसको कोई नाम दे देती हूँ ए, इस बिंदु को, तो इसका केंद्र क्या है? अब ये ए है। फिर ये जो बाहर वाली इसकी चारों ओर का जो घेरा है इसको अपने कहते हैं परिधि। और अब देखिए जो इसका केंद्र है, इसके केंद्र से इसकी परिधि पर स्थित किसी भी बिंदु को, जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैंने कोई बिंदु ले लिया P, ये बिंदु इस परिधि पर मैंने एक बिंदु बना दिया ऐसे P है ये, तो इस P को और इसके केंद्र A को जब अपने किसी रेखा खंड के द्वारा इस तरह से मिलाएंगे तो ये क्या कहलाती है? वृत्त की त्रिज्या कहलाती है। क्या कहते हैं इसे? वृत्त की त्रिज्या। यानी वृत्त के परिधि पर स्थित किसी भी बिंदु को जब अपने इसकी केंद्र से मिला देंगे तो ये क्या कहलाएगी? वृत्त की त्रिज्या कहलाएगी। और एक वृत्त में अपने अनंत त्रिज्याएं खींच सकते हैं। किसी इस केंद्र को अपने कहीं से भी इसकी परिधि पर कहीं भी किसी भी बिंदु से मिला दें तो वो क्या कहलाएगी? त्रिज्या कहलाएगी। और सभी त्रिज्याओं का माप क्या होता है? समान रहता है। अगर ये तीन सेमी है तो ये भी तीन सेमी होगी, ये भी तीन सेमी होगी, ये भी तीन सेमी होगी। यानी किसी भी वृत्त की जो सभी त्रिज्याएं हैं वो क्या होती है? समान लंबाई की होती हैं। अब देखिए इसके बाद में जैसे ये वृत्त है और अब इसकी परिधि पर स्थित कोई दो बिंदु, इनको मिलाएंगे और ये रेखाखंड इसके केंद्र से होकर गुजरता है तो ये क्या कहलाता है? वृत्त का व्यास कहलाता है। कि वह रेखाखंड जो वृत्त के केंद्र से होकर गुजरता है और उसकी वृत्त की परिधि पर किसी भी दो बिंदुओं पर काटता है तो वो क्या कहलाता है? वृत्त का व्यास कहलाता है। क्या नाम है इसका? व्यास।
अब देखिए, मान लीजिए ये वृत्त है, ये इसका केंद्र है। अगर मैं इस तरह से ये रेखाखंड खींचा है मैंने, तो क्या ये वृत्त का व्यास है? ये नहीं है, क्योंकि ये देखिए वृत्त पर, इसकी परिधि पर दो बिंदुओं को तो मिला रहा है, लेकिन ये वृत्त के केंद्र से होकर नहीं गुजरता। केंद्र तो यहाँ रह गया और ये अपने रेखाखंड इधर खींचा है, तो ये व्यास नहीं है। इसको क्या कहते हैं? जीवा कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? जीवा। और व्यास के लिए क्या होता है कि जो रेखाखंड वृत्त के केंद्र में से होकर गुजरेगा वही उसका व्यास होता है। जैसे ये है, अगर मैं इस तरह से ये रेखाखंड खींचा है तो ये भी क्या है, इसका व्यास है, क्योंकि ये केंद्र में से होकर गुजर रहा है इस तरह से। और ये जो त्रिज्या होती है, अब देखिए त्रिज्या है इतनी और व्यास इसको अगर इधर और बढ़ा देंगे तो ये व्यास बन गया। तो जो त्रिज्या है वो व्यास की क्या होती है, आधी होती है, या यूँ कह लीजिए कि जो व्यास है वो त्रिज्या का दुगना होता है। जैसे ये इतनी त्रिज्या है और अगर इसको इधर और बढ़ा देंगे तो ये बन गया व्यास। तो व्यास है वो त्रिज्या की आधी होती है। व्यास त्रिज्या का दुगना होता है और त्रिज्या है वो व्यास की आधी होती है। अब आगे देखिए इसका दूसरा प्रश्न हल करते हैं कि वृत्त के चित्र को देखकर निम्न के नाम लिखिए। तो इसमें अपने को त्रिज्या, व्यास और केंद्र इनके नाम बताने हैं। अब चित्र में देखिए इसका केंद्र क्या है, ओ है। वृत्त का जो केंद्र दिखा रखा है वो क्या है, ओ। फिर देखिए त्रिज्याएं कौन कौन सी है, तो ओ और टी, ये भी एक त्रिज्या है इसकी, ओ टी। इसी तरह से ओ और पी, ये भी इसकी एक त्रिज्या है। और देखिए जैसे ओ और क्यू, ये भी एक त्रिज्या है। इसी तरह से एक और त्रिज्या दी हुई है ओ और एस। तो O T O P O Q O S, ये चारों इसकी क्या है, त्रिज्याएं हैं। अब देखिए व्यास का नाम बताना है अपने, तो एस और टी और क्यू और पी, एस टी या टी एस कुछ भी लिखिए, और क्यू पी या पी क्यू, ये दोनों इसके क्या हैं, व्यास हैं।
आगे इसका तीसरा प्रश्न देखिए, सत्य और असत्य कथन बताने हैं। तो पहला है कि वृत्त में एक से अधिक व्यास हो सकते हैं। तो भी अपने देखा था, खींचकर भी देखे थे, तो वृत्त में एक से ज़्यादा व्यास हो सकते हैं। तो ये कथन क्या है? सत्य है। फिर देखिए दूसरा है कि त्रिज्या की लंबाई व्यास की आधी होती है। तो ये कथन भी क्या है? सत्य है। त्रिज्या इतनी है और इसको इधर और बढ़ा देंगे तो ये व्यास बन गया। तो ये इसकी क्या होती है? आधी होती है। फिर तीसरा देखिए, एक ही वृत्त की दो अलग अलग माप की त्रिज्या हो सकती है। तो ये कथन क्या है? असत्य है, गलत है। सभी त्रिज्याएं क्या होती हैं? समान माप की होती हैं। फिर चौथा देखिए, वृत्त की व्यास सदैव केंद्र से गुजरता है। तो ये भी सत्य है। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे और इसका दूसरा और तीसरा प्रश्न है ये हल करेंगे। धन्यवाद।